आप सभी अपने मोबाइल में अलग-अलग ऐप का यूज़ करते होंगे, चाहे हम फेसबुक की बात करें उसका ऐप है, चाहे हम व्हाट्सअप की बात करें, इंस्टाग्राम की बात करें, जीमेल की बात करें, चाहे कोई और एप्लीकेशन की बात करें, तो आप इनका ऐप यूज़ करते होंगे। और अगर आप लैपटॉप की बात करें, कंप्यूटर की बात करें, तो उसमें आप अलग-अलग सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते होंगे। ठीक है, तो इन ऐप्स ने, इन सॉफ्टवेयर ने आपकी लाइफ काफ़ी आसान बना दी होगी। लेकिन आ, इस वीडियो में, इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं कि इस दिशा में भारतीय पहल क्या है, इंडियन इनिशिएटिव क्या है, भारत सरकार ने इस दिशा में क्या कार्य किए हैं। ठीक है, तो हमारा टॉपिक क्या है, Indian initiatives in open source software and sharing of digital content. देखिए, डिजिटल कंटेंट क्या होता है, मान लो आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आपने, आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, तो ये डिजिटल कंटेंट हो गया। इसके अलावा आपके पास कोई पीडीएफ है, कोई डॉक्यूमेंट है, ठीक है, तो आप नोट्स के रूप में उसको अपने फ्रेंड के साथ शेयर करते हैं, जीमेल पर शेयर करते हैं, व्हाट्सएप पर शेयर करते हैं, तो वो भी क्या हो गया, डिजिटल कंटेंट, मतलब पेपरलेस, जहाँ पर पेपर का कोई यूज नहीं है। आप अपने मोबाइल के थ्रू, आप अपने कंप्यूटर के थ्रू, लैपटॉप के थ्रू जो कंटेंट है आप दूसरों को शेयर कर रहे हैं डिजिटली, तो इसको हम कहते हैं डिजिटल कंटेंट। आजकल आप सब करते होंगे। मान लो गूगल पे आप अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई टॉपिक ढूंढ रहे हैं, उसका कोई आपको पीडीएफ मिला, कोई अच्छा लिंक मिला, आपको लगा कि नहीं ये हमारे काम का है, तो आपने उसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया, तो इसे क्या कहते हैं, डिजिटल कंटेंट। तो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर और डिजिटल सामग्री साझा करने में इस दिशा में भारतीय पहल क्या है, हम उसकी बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर क्या होते हैं। ठीक है, मतलब ओपन की अगर हम बात करें तो मतलब ओपन फॉर ऑल। ठीक है, तो it is software that is freely available for anyone to use, मतलब इस तरह के सॉफ्टवेयर सभी के लिए आ, होते हैं। ठीक है, कोई भी इसको यूज कर सकता है, कोई भी इसको मॉडिफाई कर सकता है एंड डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। तो इसके एग्जाम्पल क्या है, मोजिला फायरफॉक्स आप में से काफ़ी लोग यूज करते होंगे, वीएलसी मीडिया प्लेयर, ठीक है, लाइनक्स। तो इस तरह के इसके एग्जाम्पल हैं किसके, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। तो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर क्या है कि इसको कोई भी यूज कर सकता है, कोई भी इसमें मॉडिफाई कर सकता है, कोई डिस्ट्रीब्यूट की हम बात करते हैं। ठीक है, तो इसे हम ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर कहते हैं। Example Mozilla Firefox, VLC media player. VLC media player आप सब काफ़ी यूज करते होंगे और मोजिला फायरफॉक्स भी है, काफ़ी लोग यूज करते होंगे। ठीक है, अब अगर हम डिजिटल कंटेंट की बात करें, जैसे मैंने आपको बताया कि digital content is any information that is in digital form, जैसे पीडीएफ की बात करें, हम वीडियोस की बात करें, इमेजेस की बात करें, वेब पेजेस की बात करें, सॉफ्टवेयर की बात करें, सोशल मीडिया पोस्ट जो अपने आप फेसबुक पे डालते हैं, आप इंस्टाग्राम पे डालते हैं, ठीक है, तो जीपीएस मैप्स की बात करें, तो ये सारा क्या है, ये सारे डिजिटल कंटेंट है, मतलब पेपर लेस। ठीक है, आजकल मोस्टली यही यूज हम करते हैं। हमें आ, हम अक्सर क्लास में हमारी चलती है तो टीचर से भी हम कहते हैं कि आप जो है उसका हमें पीडीएफ दे दीजिए, ठीक है। इजीली शेयर करना भी काफ़ी इजी होता है, पढ़ना भी काफ़ी इजी होता है, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं, Digital Content कहते हैं। तो यहाँ पर आपको open source software and digital content समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं कि इस दिशा में भारतीय पहल क्या है, Indian Initiative क्या है। Indian initiatives in open source software and sharing of digital content, ठीक है। तो Indian Initiative क्या क्या है, हम एक एक करके बात करेंगे। Digital India हो गया, ओपनफोर्ज हो गया, Open-Source Policy हो गई, SWAYAM हो गया। SWAYAM तो देखिए काफ़ी जाना पहचाना है ना, क्योंकि आप जो मूक कोर्स कर रहे हैं वो भी SWAYAM के थ्रू ही आप अपना मूक कर रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर में, सेकेंड सेमेस्टर में आप जो करते हैं तो ये कहाँ पे आप कर रहे हैं, SWAYAM के through. Open Access India and Spoken Tutorial Project, तो ये क्या है, Indian Initiatives हैं। एक एक करके हम बात करते हैं। अगर हम Digital India की बात करें तो देखिए Digital India आजकल आप देखें, आप चाहे हम शॉपिंग की बात करें, आप बैंकिंग की बात करें, ठीक है, आप घर बैठे बैठे सारी चीज़ें आप आराम से कर सकते हैं, आपको बैंक जाने की जरूरत नहीं, ठीक है। आपके सीधा अकाउंट में पैसे आ जाते हैं, आप उस पैसे का ट्रांजेक्शन अपने मोबाइल के थ्रू कहीं भी, भी कर सकते हैं। आप घर बैठे बैठे आप खाना मंगा सकते हैं, ठीक है, आप शॉपिंग कर सकते हैं, आप कैब बुक कर सकते हैं। तो मतलब लाइफ काफ़ी इजी हो गई है। तो ये क्या है, ये Digital India है, चीज़ों का डिजिटलाइजेशन हो रहा है। एक टाइम आपको अगर शॉपिंग करनी होती थी पहले तो आपको मार्केट जाना पड़ता था, आज आप अपने अमेज़न पे, फ्लिपकार्ट पे आप क्या करो, आप देख लो जो आपको चीज़ें लेनी है आप उसको ऑर्डर करो और वो आपके घर पर ही आ जाएगी। मतलब चीज़ों का डिजिटलाइजेशन हो रहा है। इसी तरह से अगर हम बात करें, एक टाइम ऐसा था कि सबको सैलरी कैश में मिलती थी, ठीक है, चेक में मिलती थी, आजकल देखो सीधा आपके अकाउंट में पैसे आ जाते हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे क्या हो रहा है, चीज़ों का डिजिटलाइजेशन हो रहा है। तो this is an important initiative of the government of India. This programme was launch in 2005 by हमारे जो प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी, उनके द्वारा 2015 में शुरू किया गया। Its aim is to transform the country into a digitally empowered society. इसका उद्देश्य क्या है, देश को डिजिटल रूप से सशक्त समाज में बदलना, ठीक है। आजकल आप देखो, आप कहीं शॉपिंग करने के लिए जाओ, यहाँ पे, यहाँ तक कि अगर बाजार में भी कोई सामान खरीदते हैं, ठीक है, तो आप क्या करते हैं, आपको कैश देने की जरूरत नहीं, आप तुरंत अपने मोबाइल से आप क्या कर सकते हैं, पेमेंट आराम से कर सकते हैं, ठीक है। तो today various sector like education, banking, business etcetera are becoming digital. तो हम देखते हैं आजकल सभी क्षेत्र, चाहे हम शिक्षा की बात करें, ऑनलाइन एजुकेशन की बात हम करते हैं, ठीक है, चाहे एजुकेशन की बात करें, चाहे कंटेंट की बात करें, आप अपने मोबाइल के थ्रू पढ़ सकते हैं, लैपटॉप के थ्रू पढ़ सकते हैं। तो आज चाहे हम शिक्षा की बात करें, बैंकिंग की बात करें, व्यापार की बात करें, अलग अलग क्षेत्र देखते हैं, धीरे धीरे सभी चीज़ों का, सभी क्षेत्रों का डिजिटलाइजेशन हो रहा है। तो एक पहल क्या हो गया, Digital India.
उसके बाद अगर हम Open Forge की बात करते हैं तो it was launch in 2005 by the government of India ministry of electronics and IT. कि यह 2015 में भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया। अब ये क्या है? It's a collaboration platform for the development of e governance application की यह ई गवर्नेंस अनुप्रयोगों के विकास के लिए एक सहयोग मंच है। और इसका उद्देश्य क्या है? Innovate, produce innovative modern standardize and high quality software, ठीक है। Open Forge क्या करता है कि इसका काम क्या है? इसका काम है produce innovative modern standardize and high quality software है, ऐप है, उसको तैयार करना। तो कुछ ऐप जो हैं आप यूज करते होंगे, कौन कौन से? डिजी लॉकर। डिजी लॉकर क्या है? आजकल देखिए आपके जितने भी गवर्नमेंट सर्टिफिकेट है ना, आपको अपने साथ लेके जाने की कहीं जरूरत नहीं है। डिजिटल लॉकर है, आप क्या कर सकते हैं, डिजी लॉकर डाउनलोड कीजिए, ठीक है, अब ऐप के थ्रू प्ले स्टोर पे जाके, और आप अपनी जो भी चाहे सर्टिफिकेट हैं, ठीक है, गवर्नमेंट सर्टिफिकेट्स तो यहाँ पर आपको खुद ही आपको सीधा डाउनलोड कर सकते हैं, और भी डॉक्यूमेंट है उसका पीडीएफ बना के आप सीधा डिजी लॉकर में सेव कर सकते हैं। तो जो डिजी लॉकर है, ये जो ऐप है, ठीक है, इस ये किसने जो बनाने का किसका श्रेय जाता है, Open Forge का। तो डिजी लॉकर हो गया, स्मार्ट सिटी मिशन हो गया, ई आर पी नेक्स्ट हो गया, ई मार्केट प्लेस हो गया। तो इस तरह के जो हम ऐप्स की बात करते हैं, सॉफ्टवेयर की बात करते हैं, तो इस तरह के हाई क्वालिटी जो सॉफ्टवेयर है, ऐप है, उसके निर्माण करने का कार्य किसका है? Open Forge का है, ठीक है। आप में से काफी लोग डिजी लॉकर इस्तेमाल करते होंगे, ठीक है। आ, क्या फायदा है? देखिए, डिजी लॉकर गवर्नमेंट की ऐप है, तो अब आपको आपके पास जो भी डिग्री है, आपके सर्टिफिकेट हैं, सारे आप अपने डिजी लॉकर में सेव कर सकते हैं। तो आपको कहीं ले जाने की, मतलब डॉक्यूमेंट ले जाने की जरूरत नहीं, आप इसके थ्रू भी आप आ, मतलब अपने डॉक्यूमेंट को सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो Open Forge. फिर ओपन सोर्स पॉलिसी की बात करते हैं, तो ये पॉलिसी क्या है? भारत सरकार ने विभिन्न विभागों में ओपन सोर्स नीतियों को सक्रिय रूप से अपनाया है। इसके द्वारा सरकार का लक्ष्य लागत कम करना और स्थानीय रूप से अनुकूलन योग्य सॉफ्टवेयर के विकास को बढ़ावा देना। तो ओपन सोर्स पॉलिसी, धीरे धीरे पेपरलेस काम धीरे धीरे होता जा रहा है, ठीक है। और धीरे धीरे हम देखते हैं कि चीज़ें बिल्कुल डिजिटली होती जा रही हैं। आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, ऑनलाइन आपके आसपास कोई संस्था है, ठीक है, एस डी एम के ऑफिस में भी हम देखते हैं तो ऑनलाइन आप चीज़ों को, सर्टिफिकेट है उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके द्वारा सरकार का लक्ष्य लागत कम करना है और स्थानीय रूप से अनुकूलन योग्य सॉफ्टवेयर के विकास को बढ़ावा देना है, ताकि चीज़ें धीरे धीरे सारी चीज़ें डिजिटल होने लगे। फिर हम SWAYAM की बात करते हैं, तो देखिए SWAYAM आप इससे तो इसको तो जानते होंगे क्योंकि आप अपना मूक कोर्स भी कर रहे हैं SWAYAM के थ्रू कर रहे हैं, ठीक है। तो it was launch on July 2017 by MHRD, ministry of human resource development, जिसका नाम बदल के 2020 में क्या हो गया है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, ठीक है। तो it is an initiative by the ministry of education, जिसको पहले एमएचआरडी कहते थे। It provides online courses for student and teachers की यह विद्यार्थियों और शिक्षकों के लिए ऑनलाइन पाठ्यक्रम प्रदान करता है और आप सब भी ऑनलाइन कोर्स कर रहे होंगे SWAYAM के through. It provides massive open online courses MOOC for a variety of subject, ठीक है, कर रहे होंगे आप सब, तो आप सबको इसके बारे में पता है कि बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप अपने फील्ड के हिसाब से आप ऑनलाइन जो कोर्सेज हैं आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर आप कर सकते हैं। Open Access India की बात करें तो it is a group promoting open access, open data and open education, कि एक ऐसा समूह है जो खुली पहुंच, ठीक है, uh, खुला डेटा, ओपन डाटा एंड खुली शिक्षा को बढ़ावा देता है, open education for all. The group uh, collaborates with various stakeholders including researchers, institution and policy maker to promote openness in research and education. की ये समूह अनुसंधान और शिक्षा में खुलेपन को बढ़ावा देने के लिए, चाहे हम रिसर्चर्स की बात करें, शोधकर्ता की बात करें, संस्थान की बात करें, नीति निर्माता, पॉलिसी मेकर्स की बात करते हैं, सहित विभिन्न हितधारक, ठीक है, उनके साथ सहयोग करता है। और स्टेक होल्डर्स में एजुकेशन से जुड़े जो भी लोग होते हैं सारे इसमें आ जाते हैं। तो Open Access India. और Spoken Tutorial Project की बात करते हैं तो एक किसने लॉन्च किया, आईआईटी बॉम्बे ने इसको लॉन्च किया। And it focuses on teaching and learning open source software की ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर को पढ़ाने और सीखने पर केंद्रित है, ठीक है, मतलब ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर के थ्रू टीचिंग एंड लर्निंग उस पर केंद्रित है। It aims to empower individual, specially student, with skill in open source technology through easy to follow video tutorials. की इसका उद्देश्य क्या है, व्यक्तियों और स्पेशली हम बात करें स्टूडेंट को आसानी से समझ आने वाले वीडियो ट्यूटोरियल के माध्यम से ओपन सोर्स तकनीकों में कौशल प्रदान करना, ताकि ओपन हम एजुकेशन की बात करें, ठीक है, ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी की बात करें तो बच्चों में इससे बच्चे जो हैं अवेयर हो सके, ठीक है, जागरूक हो सके, इस तरह की जो स्किल है उसका यूज कर सके, इसमें बच्चों का कौशल डेवलप करना। तो इसके लिए Spoken Tutorial Project IIT Bombay ने लॉन्च किया था, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हमने ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर्स की बात की, ठीक है, डिजिटल कंटेंट की बात की, तो आपको समझ में आ गया होगा कि इस दिशा में भारतीय पहल क्या है, Indian Initiative क्या है, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।